तो दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना, berojgari bhatta पर बट्टा लगने वाला है। और यहाँ देखिए आपके पास इस टाइप से अगर मैसेज कुछ भी आ रहा है तो बिल्कुल इग्नोर मत कीजिए, क्योंकि फट से कैंची चलाएगी भूपेश सरकार। तो अगर आपके मोबाइल में ऐसा कोई मैसेज आ रहा है तो तुरंत एक्टिव हो जाइए। और चलिए मैसेज क्यों आ रहा है और इसके आने से आपके berojgari bhatta पर क्या परिणाम होगा वो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए ये मेरे एक परिचित के कहना चाहिए मैसेज आया है और उनको berojgari bhatta मिल रहा है और एक्चुअल में मैं ही पास किया था उनका है berojgari bhatta. <laughs> और <laughs> इत्तेफाक है कि आज भी जो है मेरे को जाना है, आज भी जो है सात आठ लोगों का है तो उनको भी जो है उनको चेक करके पास और फेल करना है क्योंकि मेरी ड्यूटी लगी हुई है। तो चलिए देखते हैं, ये इनका जो है डैशबोर्ड खुल गया है, देख लीजिए। और चलिए इनके डैशबोर्ड पर आवेदन की स्थिति को मैं बताता हूँ। तो यहाँ देखिए इनका जो है स्वीकृत किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल। अब आगे देखते हैं, अब यहाँ पर देखिए काउंसलिंग एसएमएस की जानकारी। अब ये क्या चीज़ है, यही मेन चीज़ है। देखिए 16 जून मतलब आज ही 11 बजे उनको उपस्थित होना है लाइवलीहुड कॉलेज जो है जांजगीर में। अब यहाँ पर क्या होगा, देखो पहला चीज़ तो ये मैसेज आ गया, अगर आप नहीं पहुँचे तो कच्च से जो berojgari bhatta आपका काट देंगे, क्योंकि आप जो है बेरोजगार पाने के इच्छुक नहीं है बोल देंगे। दूसरा ये है, यदि आप वहाँ जाते हैं और आप कोई भी प्रशिक्षण वगैरह लेने के लिए हामी भरते हैं तो आपको प्रशिक्षण दिया जाएगा। या दूसरी बात, मान लीजिए यदि आप कॉलेज कर रहे हैं तो आप बोलेंगे कि सर मैं आ, कुछ भी बहाना मारिए, इस साल फाइनल में हूँ, अगले साल मैं जॉब जो है ज्वाइन करूँगा या करूँगी कह के, तो हो सकता है कि आपको ये जो है berojgari bhatta कंटिन्यू रहे। लेकिन ये तो पक्का है अगर आप यहाँ नहीं पहुँचेंगे तो ये तो काट ही देंगे। दूसरी बात, वहाँ और क्या होता है, मैं बोला हूँ जो मेरे जो परिचित हैं उनको कि भाई वहाँ जाकर आप पता मेरे को बताना कहना चाहिए क्या हुआ कैसे हुआ कह के, तो आप चैनल में अपडेट मैं दे दूँगा, बने रहिए। और आपके में अगर कोई ऐसा मैसेज आ रहे हैं तो तुरंत एक्शन लीजिए, नहीं तो आपका कट जाएगा बिल्कुल। और ये जो दिखा रहे हैं काउंसलिंग का, देखिए ये मैसेज दिखा रहा है, छत्तीसगढ़ शासन की berojgari bhatta योजना अंतर्गत कौशल प्रशिक्षण के हेतु काउंसलिंग हेतु आपका स्थान इतना है, ठीक है। तो यहाँ उपस्थित जरूर होइए, भले ही आपको जॉब इसमें करना हो या ना करना हो बात अलग है, लेकिन आप नहीं नहीं पहुँचे ना तो फट से कट जाएगा।